खुशी आपके अंदर है, बाहर नहीं। एक बार सेठ जी की दुकान पर एक आदमी काम करता था। बड़ी मेहनत से काम करता था, बड़ी लगन से काम करता था। सेठ जी बड़े खुश थे, आदमी खुश था, कुछ अच्छा चल रहा था। एक दिन उस आदमी ने बिना बताए छुट्टी कर ली, यानी अपने काम से छुट्टी ली। वह गायब हो गया। सेठ जी ने कहा कि चक्कर क्या है, बताया क्यों नहीं, क्या वजह हो सकती है? सेठ ने सोचा कि शायद पैसों की कमी हो सकती है, लड़का बड़ा मेहनती है। तो फिर सेठ जी ने तनख्वाह बढ़ाने का सोच लिया। अगले दिन हो जब काम पर आया तो सेठ जी ने कहा, देखो भैया, तुम्हारी तनख्वाह बढ़ा दी गई है। अगले तारीख को उसके पैसे ज़्यादा मिल गए, लेकिन उसने कोई रिएक्शन नहीं दिया। सेठ जी को धन्यवाद नहीं दिया, ना ही खुश हुआ, अपना काम करता गया। सेठ जी को लगा कि पैसा बढ़ा दिया गया तो और लगन से काम करेगा। कुछ महीनों के बाद वह आदमी पेड़ से छुट्टी पर चला गया, आया नहीं। सेठ जी को बड़ा गुस्सा आया, अजीब आदमी है, एक तो पैसा बढ़ा है, ना ही उसने मुझे धन्यवाद कहा, ना ही कुछ बताया, ना ही अपनी जिम्मेदारी समझी और फिर से छुट्टी कर गया। सेठ जी बड़े गुस्से में थे। आदमी काम करने आया। सेठ जी ने दे-, कहा, देखो भैया, तुम्हारा पैसा फिर से हटा दिया गया है। जो सैलरी तुम्हें पहले मिलती थी वही तुम्हें आज मिलेगी। अगले महीने तारीख आई और फिर से उसने जितनी तनख्वाह दी, इस बार भी उसी लड़के ने कोई रिएक्शन नहीं दिया, ना ही खुश हुआ, ना ही दुखी हुआ। सेठ जी ने उसे बुलाया, पूछा, तो बताओ बात क्या है? जब तुम्हारे पैसे बढ़ाए तब तुम खुश नहीं हुए, जब तुम्हारे पैसे कम किए तब भी तुम खुश नहीं हो, आखिर चक्कर क्या है? आदमी ने कहा, ध्यान से सुनो। सेठ जी ने जब पहली बार छुट्टी पर गया तब दिन मेरे घर में बच्चा पैदा हुआ और आपने मेरी तनख्वाह को बढ़ा दी, तो मुझे लगा कि ऊपर वाले ने मेरे बच्चे का हिस्सा मुझे दे दिया, तो मैं ज़्यादा खुश नहीं हुआ। दूसरी बार जब मैं नहीं आया तब मेरी माँ का देहांत हो गया और जब आपने मेरी तनख्वाह को घटा दिया तब मुझे लगा कि मेरी माँ मेरे हिस्से को अपने साथ ले गई, तो फिर मैं वह घटे हुए पैसों के लिए परेशान क्यों हूँ? एक छोटी सी कहानी हमें यह बताती है, हमारी ज़िंदगी में कितने सारे अप्स एंड डाउन्स आते हैं। कई बार बहुत अच्छा वक्त आता है, कई बार बहुत बुरा वक्त आता है। उस आदमी को देखिए, जब उसका पैसा बढ़ा तो आदमी उछला नहीं, ना ज़्यादा खुश हुआ, और जब बुरा वक्त आया तो ज़्यादा दुखी भी नहीं हुआ। कहने का मतलब बड़ा सिंपल है। इसीलिए दोस्तों, ज़िंदगी में दबाव में आना बंद कर दीजिए और अपनी ज़िंदगी खुशी से जी ले। अगर खुशी किसी दुकान पर मिलती तो दुनिया में हर इंसान दुखी नहीं होता, लेकिन खुशी आपके अंदर है, ढूंढने से आपको नहीं मिलेगी, इसीलिए खुशी को महसूस कीजिए। दोस्तों, आपको ये छोटी सी कहानी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं और like share subscribe बिल्कुल।